Welcome to INEXT exam. आज है 15 दिसंबर 2022 और 15 दिसंबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 14 दिसंबर को राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाया गया। तो उस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ऊर्जा संरक्षण के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 14 दिसंबर को राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाया जाता है। अच्छा, इसकी शुरुआत कब हुई थी? तो इसकी शुरुआत हुई थी 1991 में। तब से इसे लगातार 14 दिसंबर को मनाया जाता है। अब ये इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है, तो अभी 1 दिसंबर को विश्व एड्स दिवस और बीएसएफ का स्थापना दिवस मनाया गया। इस बार बीएसएफ ने अपना अट्ठावनवां स्थापना दिवस मनाया है। 2 दिसंबर को राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस, विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस, गुलामी के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस, ये तीन इंपॉर्टेंट डे मनाए गए। 3 दिसंबर को विकलांग व्यक्तियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। 4 दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस और अंतर्राष्ट्रीय बैंक दिवस मनाया गया। 5 दिसंबर को विश्व मृदा दिवस मनाया गया। 6 दिसंबर को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की 66वीं पुण्यतिथि मनाई गई। 7 दिसंबर को सशस्त्र सेना झंडा दिवस मनाया गया। 8 दिसंबर को सार्क चार्टर दिवस मनाया गया। 9 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस और नरसंहार की रोकथाम और पीड़ितों के स्मरणोत्सव का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। 10 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस मनाया गया। 11 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस और यूनिसेफ दिवस मनाया गया। 12 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज दिवस मनाया गया। तो दिसंबर में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय निशानेबाजी चैंपियनशिप में मनु भाकर ने कौन सा पदक जीता है? तो अभी राष्ट्रीय निशानेबाजी चैंपियनशिप में मनु भाकर ने 10 मीटर पिस्टल जूनियर महिला स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं मनु भाकर। इन्होंने ही अभी भोपाल में राष्ट्रीय निशानेबाजी चैंपियनशिप में 10 मीटर पिस्टल जूनियर महिला स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने BWF female para badminton player of the year award जीता है? तो अभी मनीषा रामदास ने BWF female para badminton player of the year award जीता। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं मनीषा रामदास और इन्होंने ही बी डब्ल्यू एफ यानी कि badminton world federation female para badminton player of the year award जीता है। अच्छा, अभी अबनी लेखरा को para sports person of the year का पुरस्कार मिला। गांधी मंडेला पुरस्कार से दलाई लामा को सम्मानित किया गया। अजीत अंजुम और आरफा खानम शेरवानी को कुलदीप नैयर पत्रकारिता सम्मान मिला है। फ्रांसीसी सरकार के द्वारा अरुणा साईराम को सेवेलियर पुरस्कार से सम्मानित किया गया। प्रसिद्ध मलयालम उपन्यासकार ए सेतु माधवन को एजुथाचन पुरस्कार के लिए चुना गया। 2022 के सर सैयद उत्कृष्टता पुरस्कार से बारबरा मेटकाफ को सम्मानित किया गया। रतन टाटा को समाज सेवा के लिए सेवा रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया और कर्नल स्वरूप सिंह को अल्ट्रामैन इंडिया का खिताब मिला है। तो ये अवार्ड आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ग्रामीण भारत में वित्तीय समावेशन के लिए स्पाइस मनी ने किस बैंक के साथ भागीदारी की है? तो अभी ग्रामीण भारत में वित्तीय समावेशन के लिए स्पाइस मनी ने एक्सिस बैंक के साथ भागीदारी की है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब एक्सिस बैंक, तो एक्सिस बैंक की स्थापना कब हुई? 1993 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे एमडी एंड सीईओ कौन है? अमिताभ चौधरी। कौन है? अमिताभ चौधरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सुलोचना चव्हाण का निधन हुआ है, वे कौन थी? तो सुलोचना चव्हाण ये एक प्रसिद्ध गायक थी और अभी बानवे वर्ष की उम्र में इनका निधन हो गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये थी प्रसिद्ध मराठी लावड़ी सिंगर सुलोचना चव्हाण, अभी बानवे वर्ष की उम्र में इनका निधन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने नेक्स्ट जनरेशन के लिए वर्ल्ड फर्स्ट टोबैको लॉ पारित किया है? तो अभी न्यूजीलैंड ने दुनिया में पहली तरह का वर्ल्ड फर्स्ट टोबैको लॉ पारित किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब ये क्या है? वर्ल्ड फ़र्स्ट टोबैको लॉ, इसको मैं आपको समझाता हूँ। एक्चुअल में ये जो न्यूजीलैंड है, इसका टारगेट है 2025 तक टोबैको फ्री बन जाना, यानी कि पूरा कंट्री 2025 तक टोबैको फ्री बनाना है। इसी के लिए न्यूजीलैंड ने ये वर्ल्ड फ़र्स्ट टोबैको लॉ पारित किया है। इसमें क्या है, जो अगली जनरेशन है उसको अभी से टोबैको फ्री बनाना है। इसके लिए क्या किया गया है, ऐसे लोग जो 1 जनवरी 2009 के बाद पैदा हुए हैं, ऐसे बच्चे जो 1 जनवरी 2009 के बाद पैदा हुए हैं, उनको स्ट्रिक्टली तंबाकू यानी कि टोबैको नहीं बेचना है। ये लॉ है वर्ल्ड फ़र्स्ट टोबैको लॉ। इसमें 1 जनवरी 2009 के बाद जो भी लोग पैदा हुए हैं उनको कोई भी शॉप, कोई भी रिटेलर टोबैको सेल नहीं कर सकता। ये लॉ है और ये पहली बार दुनिया में किसी देश ने बनाया है, तो ये न्यूजीलैंड ने बनाया। अब न्यूजीलैंड तो ये है मैप में न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड की कैपिटल क्या है? वेलिंगटन। न्यूजीलैंड की करेंसी क्या है? New Zealand dollar. और न्यूजीलैंड की प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? Jacinda Ardern. नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय सेना के ऐरावत डिवीजन ने पूर्व संचार बोध का आयोजन कहाँ किया है? तो भारतीय सेना के ऐरावत डिवीजन ने पूर्व संचार बोध का आयोजन पंजाब में किया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। पंजाब के व्यापक बाधाग्रस्त भूभाग में पूर्व संचार बोध का आयोजन किया गया। अब पंजाब तो ये है मैप में पंजाब। पंजाब की कैपिटल क्या है? चंडीगढ़। पंजाब के चीफ मिनिस्टर कौन है? भगवंत मान। और पंजाब के गवर्नर कौन है? बनवारी लाल पुरोहित। अच्छा, अभी राखी गुप्ता भंडारी को पंजाब के राज्यपाल का प्रधान सचिव बनाया गया है। पंजाब सरकार ने गानों में हथियारों के प्रदर्शन पर पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया है। पंजाब सरकार ने अपने कर्मचारियों के लिए पुरानी पेंशन योजना को बहाल किया है। और एशिया के सबसे बड़े कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट का उद्घाटन पंजाब में हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो अभी भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव यानी कि इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल अभी भोपाल में आयोजित किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का बे ऑप्शन सही है। और ये इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल का आठवां संस्करण है। ये जनवरी 2023 में भोपाल में आयोजित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने अपने सभी भविष्य के उपग्रहों में एल वन आवृत्ति की शुरुआत करने की घोषणा की है? तो अभी इसरो ने अपने भविष्य के सभी उपग्रहों में एल वन आवृत्ति की शुरुआत करने की घोषणा की। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब इसरो यानी कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना कब हुई? 1969 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? बेंगलुरु में। और इसरो के प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन कौन है? एस सोमनाथ। अच्छा, ये क्या होती है एल वन आवृत्ति? तो एल वन आवृत्ति जीपीएस में सबसे ज्यादा उपयोग की जाने वाली आवृत्तियों में से एक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आईएलओ की सत्रहवीं एशिया पैसिफिक क्षेत्रीय बैठक कहाँ आयोजित की गई है? तो आईएलओ यानी कि इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, इसकी सत्रहवीं एशिया पैसिफिक क्षेत्रीय बैठक सिंगापुर में आयोजित की गई। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब सिंगापुर, तो ये है मैप में सिंगापुर। सिंगापुर की कैपिटल क्या है? Singapore city. Singapore की करेंसी क्या है? Singaporean dollar. और सिंगापुर के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? हलीमा याकूब। कौन है? हलीमा याकूब। अच्छा, आईएलओ यानी कि इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना कब हुई? 1919 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? जिनेवा में। और जिसके प्रेजेंट टाइम पे डायरेक्टर जनरल कौन है? गिलबर्ट हंगवो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आई किसकी रिपोर्ट के अनुसार महिलाएं भारत में सार्वजनिक परिवहन की प्राथमिक उपयोग करता है? तो अभी वर्ल्ड बैंक ने एक रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग महिलाएं इंडिया में पब्लिक ट्रांसपोर्ट की प्राथमिक उपयोग करता है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, यानी कि प्राइमरी यूजर है। अब वर्ल्ड बैंक, तो वर्ल्ड बैंक की स्थापना कब हुई? 1944 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? वॉशिंगटन डीसी में। और वर्ल्ड बैंक के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? डेविड मालपास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कितनी हिमालयी औषधियों को आईयूसीएन रेड लिस्ट में शामिल किया गया? तो अभी तीन हिमालयी औषधियों को आईयूसीएन रेड लिस्ट में शामिल किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ऐसी चीजें जो लुप्त होती हैं, ऐसी प्रजातियां, स्पेशली औषधियां, जड़ी बूटी, पेड़ पौधे जो लुप्त होने के कगार पे हैं, उनको आईयूसीएन रेड लिस्ट में शामिल किया जाता है। अब ये जो आईयूसीएन है, इसकी फुल फॉर्म याद रखनी है। इसकी फुल फॉर्म है international union for conservation of nature. क्या है? International union for conservation of nature. Next question है, हाल ही में भारत की जे ट्वेंटी अध्यक्षता में पहली बैठक कहां शुरू हुई है? तो अभी बेंगलुरु में भारत की जे ट्वेंटी अध्यक्षता में पहली बैठक शुरू हुई। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में संस्कृत मंत्रालय ने देश भर में कितने क्षेत्रीय सांस्कृतिक केंद्र स्थापित किए हैं? तो अभी संस्कृत मंत्रालय ने देश भर में सात क्षेत्रीय सांस्कृतिक केंद्र स्थापित किए हैं। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब ये सात कौन से हैं? पटियाला, नागपुर, उदयपुर, प्रयागराज, कोलकाता, दीमापुर और तंजावुर। ये सात सांस्कृतिक केंद्र स्थापित किए हैं। इन केंद्रों का उद्देश्य देश भर में कला, संस्कृति और शिल्प को संरक्षित और विकसित करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत की सबसे बड़ी समकालीन कला प्रदर्शनी कहां आयोजित की जा रही है? तो अभी कोच्चि में भारत की सबसे बड़ी समकालीन कला प्रदर्शनी आयोजित की जा रही है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। केरल के चीफ मिनिस्टर पिनरई विजयन ने कोच्चि परेड ग्राउंड में इसका उद्घाटन किया है।
अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में जे ट्वेंटी विकास मंत्रियों की बैठक की मेजबानी कौन करेगा? तो अभी वाराणसी जे ट्वेंटी विकास मंत्रियों की बैठक की मेजबानी करेगा। यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा, मैं आपको एक बार फिर बोलूँगा। क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने अपनी स्वदेशी बद्री गाय के अनुवांशिक विकास की योजना बनाई है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.